Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friend, this video is all about my wish list and exotic summer plant shopping with their prices. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही खूबसूरत से ये Summer Plants को दिखाऊंगी जिन्हें मैं लंबे टाइम से कुछ ऐसे plants से नर्सरीज पे तलाश रही थी। फाइनली ये मुझे मिल गए। तो इसमें आपको विद price ये plants देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो आप plants देख रहे हो ये है lisuianthus के बहुत ही खूबसूरत ये एक summer flowering plant होता है और पेरिनियल बाय नेचर होता है। तो आप इसे एक बार लगा लोगे तो आपके यहाँ लंबे टाइम तक के लिए ये रहेंगे। और फ्रेंड्स इसके मैंने टोटल तीन plants बाय किए। इसमें आपको इस तरीके का purple shade with pot establish plant है जो कि मुझे hundred and twenty rupees each plant पड़े हैं। बहुत ही खूबसूरत फ्रेंड्स ये प्लांट होता है। तो अगर आपको भी कहीं पे भी lisuianthus का पौधा मिलता है तो आप इसे ज़रूर लगाइए। ये वाइट वाला जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था और इसके साथ साथ एक शेड और है वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। आप देखो बहुत ही अच्छे से ये स्टैब्लिश प्लांट है। लेकिन अगर कई बार होता है कि इसकी जो ब्रांचेज होती है तो आप उसमें थोड़ा सा सपोर्ट दे दो। अगर आप पानी फोर्स से डालोगे तो ब्रांचेज में भी गिर सकती हैं। ये वाला आप शेड देखो फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा खूबसूरत है। और इसके जो flowers होंगे वो काफ़ी टाइम तक के लिए plants पे खिले रहेंगे। इसी तरीके से मिनिमम फ्रेंड्स एटलीस्ट पंद्रह दिन तक तो ये आसानी से खिले रहते हैं। अब चूँकि मैं फ़र्स्ट टाइम इनको लगाऊंगी तो अभी मैंने ये सुना है, तो देखते हैं कितने टाइम तक के लिए इसके flowers plants पे खिले रहते हैं। इधर फ्रेंड्स मैंने एज़ यूजुअल मैं Adenium के plants इधर बहुत ज़्यादा ख़रीद रही हूँ और ये मैंने दो शेड के plants लिए हैं। कि ये वाला आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और मुझे थोड़ा सा अलग सा लग रहा था, काफ़ी डार्क कलर के flowers थे और ये काफ़ी बड़े से पॉट में लगा हुआ है। आप ये देख सकते हो, ये I guess cinder है जिसमें ये लगा हुआ है। और ये आप देखिए पॉट का साइज़ एटलीस्ट एट इंचेस का होगा। तो ये जो दोनों ही plants मुझे थ्री फिफ्टी रुपीज़ ईच पड़े हैं। उन्होंने बोला कि पॉट्स के ऊपर हम ये नहीं कर रहे हैं, ये आप कलर्स जो भी लेके जाओगे उसके अकॉर्डिंग है। तो ये वाला आप शेड देखो और इधर आप ये देख सकते हो, ये मैंने येलो कलर का लिया हुआ है। ये भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। इसमें पिंक का थोड़ा सा शेड आएगा, अभी तो फ्लावर खिला नहीं है लेकिन बीच में ऐसे पिंक कलर का दिख रहा है। तो मैंने इसके ये दो plants खरीदे। ये वाला जो है कोकोपीट में लगा हुआ है, ये भी मुझे थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ ईच पड़ा है। और Adenium के plants को भी आप अभी ज़रूर से ज़रूर लगाइए, बहुत अच्छे से पूरे साल फ्रेंड्स ये एटलीस्ट तीन बार तो फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करता है। और इधर मैंने एक विंका का भी ये प्लांट लिया जो कि मुझे बीस रुपये का पड़ा। थोड़ा सा शेड अलग सा लग रहा था, इस वजह से मैंने इसे ले लिया। और आप देख सकते हो पॉली बैग में लगा हुआ अच्छा खासा इस्टेब्लिश प्लांट है। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स मैंने ये एक ZZ का प्लांट लिया हुआ है जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलता है। अगर आप बहुत इस्टेब्लिश प्लांट लोगे तो ये मुझे हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ का विद पॉट पड़ा है। और इधर फ्रेंड्स मैंने तीन ये बहुत ही खूबसूरत से pentas के भी plants को बाय किया जो कि समर्स में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। आप ये वाला कलर पर्पल देख सकते हो, विद पॉट हैं तीनों ही plants जो कि फ्रेंड्स मुझे एट्टी रुपीज़ ईच पड़े हैं। आप देखिए शेड कितना ज़्यादा खूबसूरत सा है।
और ये दूसरा वाला फ्रेंड्स मैंने रेड कलर का बाय किया, जो कि बहुत ज़्यादा ये pentas के जो flowers होते हैं, जब गुच्छों में खिलते हैं तो garden काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। ये भी आप पॉट देख सकते हो, फोर फोर इंचेस के पॉट्स में लगे हुए plants काफ़ी अच्छे से स्टैब्लिश प्लांट है। ये वाला मैंने पिंक कलर का प्लांट बाय किया था, आप ये भी देख सकते हो। ये भी काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लग रहा है। तो आप pentas के भी plants को ज़रूर से ज़रूर लगाइए। और फ्रेंड्स इसके साथ साथ ये तीन आप शेड देख लो। अब जो फाइनली मैं आपको दिखाऊंगी, ये मुझे बहुत ज़्यादा खूबसूरत nursery पे लगा और लंबे टाइम से मैं इसको ख़रीदना चाह रही थी, लेकिन थोड़ा सा ये प्लांट कॉस्टली है। आप देखो कितनी ज़्यादा अच्छे से इसकी रूट्स वगैरह, बहुत ही अच्छा ट्रिम्ड प्लांट है और अच्छे से ट्रेंड की गई है इसकी जो भी ब्रांचेस वगैरह आप देख सकते हो। और ये मुझे बारह सौ रुपये का प्लांट पड़ा, जो कि है फाइकस की bonsai, ऊपर ग्राफ्टिंग वाला हिस्सा है। आप बहुत खूबसूरत। और फ्रेंड्स ये काफ़ी साल पुराना है प्लांट, ये nursery वाले भैया ने मुझे बताया और आप भी देख सकते हो कितना ज़्यादा खूबसूरत सा लगा है। और ये मैंने इंडोर garden के लिए अपने यहाँ स्टैंड पे रखने के लिए लिया है। इसमें कुछ भी नहीं करना है, कोकोपीट में ये ऑलरेडी लगा हुआ प्लांट है और ट्रे में भी लगा हुआ है, तो मुझे इसमें कुछ भी काम अभी तो नहीं करना है फ़िलहाल, और मैं इसको ऐसे ही रख दूँगी। मुझे बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा लगा। तो फ्रेंड्स इस बार मुझे दो plants ऐसे थे जो मैंने फाइकस और एक lisuianthus जो मैं काफ़ी लंबे टाइम से तलाश रही थी, तो मुझे मिल गया nursery पर। और ये थोड़ा सा कॉस्टली था तो इसको मैंने थोड़ा सा वेट करके तब बाय किया। और Adenium मैं एज यूजुअल लाती हूँ। इसके साथ साथ मैंने ये नीम खली का एक किलो का पैक लिया, जो कि मुझे साठ रुपये का पड़ा है, जो कि मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ अपने सभी plants में potting mixture as a fertilizer, तो इसको लिया। इसके साथ साथ मैंने बोन मील का भी एक किलो का पैक लिया हुआ है, जिसको फ्रेंड्स Adenium में आप डालिए, मैजिकल वर्कआउट करेगा। सभी plants में करता है फ्रेंड्स, रोजेज़ में भी करता है, लेकिन गुलाब में आप अभी कुछ भी ये फर्टिलाइजर्स वगैरह मत डालिए, बस पानी टाइमली दीजिए। ये मैंने Adenium के लिए लिया है और जो अभी मैं New plants लगाऊंगी उनके लिए लिया हुआ है। तो ये भी एक किलो का पैक मुझे सिक्सटी रुपीज़ का पड़ा है। तो फ्रेंड्स आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सा plants या कौन से कलर का जो या शेड किसी पर्टिकुलर प्लांट का आपको पसंद आया, या फिर आपको फाइकस कैसा लगा, आपके उधर इसका रेट कैसा रहता है, वो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ ये बहुत ही खूबसूरत से जिसका मैंने लंबे समय से इंतज़ार किया, जो कि है lisuianthus, मुझे मिल गया फाइनली। तो इस बार मैं इसको ग्रो करके देखूँगी कि ये कैसा ग्रो करता हो और इसका अपडेट जो भी होगा वो भी मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इन plants में कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा पसंद आया। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.